गुप्त सूचना के आधार पर लकड़गंज पुलिस थाना द्वारा लकड़गंज के स्मॉल फैक्ट्री क्षेत्र में छापेमारी की गई, जहां छह सौ बोरियां बरामद की गई है, जहां की सड़ी गली सुपारियां रखी हुई थी, लेकिन फिर भी एफ डी ए और पुलिस का तालमेल न होने से उचित रूप से कार्रवाई नहीं की जा रही है। आइए जानते हैं पूरा मामला। सूत्रों के अनुसार शनिवार को लकड़गंज पुलिस ने स्मॉल फैक्ट्री एरिया में गुप्त सूचना मिलने पर एक गोदाम में छापा मारा, जहां बड़ी मात्रा में सड़ी सुपारी की बोरियां रखने की सूचना मिली थी। गोदाम में आसिफ, इमरान, अमित सर, कलीवाल सहित अन्य कई व्यापारियों का माल रखा हुआ है। वहीं अच्छी सुपारी की बोरियों के बीच में सड़ी सुपारी की बोरियां भी रखी गई थी। जब लकड़गंज पुलिस ने गोदाम पर छापेमारी प्रारंभ की, उस समय पुलिस टीम पर दबाव बनाने के लिए व्यापारियों का एक संगठन भी गोदाम पर पहुंचा। चर्चा है कि सड़ी सुपारी का उपयोग खर्रा बनाने में किया जाता है। इससे कैंसर, पेट और अतड़ी की जानलेवा बीमारियां होती हैं। लेकिन पुलिस सूत्रों ने बताया कि इस तरह की कार्रवाई में एफ डी ए के अधिकारियों का कोई सहयोग नहीं मिल पाता है, वे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं। पुलिस ने जब छापेमारी की तब उसे कुछ बोरी खोलने पर सड़ी सुपारी होने का संदेह हुआ। इस दौरान पुलिस ने एफ डी ए के अधिकारी को सूचित कर दिया था, लेकिन एफ डी ए के लकड़गंज क्षेत्र के अधिकारी मौके पर नहीं पहुंचे। इस क्षेत्र के इंचार्ज को भी व्हाट्सएप पर मैसेज भेज दिया गया, लेकिन फिर भी इस बात का कोई भी संज्ञान नहीं लिया गया। लकड़गंज पुलिस थाने के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक अतुल सबनीस के मुताबिक पुलिस ने एक गोदाम पर छापा मारा और करीब छह सौ बोरी सुपारी जब्त की है। यह सुपारी अलग अलग सुपारी मालिकों की है। इसकी जांच की जाएगी कि यह सड़ी सुपारी है या नहीं।
इसमें हमें इन्फॉर्मेशन मिला था, तो अकॉर्डिंगली हमारे स्टाफ ने वहाँ पे चेक किया तो थोड़ा सा डाउटफुल लगा, वहाँ पे सुपारी का माल था। तो हमने आ, वो गोडाउन के ऊपर सर्च करके फिर बाद में एफ डी ए को लेटर लिख के आगे की कार्रवाई करने के लिए बोला है। ये अभी हम लोग वेरीफाई कर रहे हैं, गोडाउन ही वर्कर करके एक आदमी है उसका है, वो भी वेरिफिकेशन हमारा अभी कर रहे हैं, लेकिन आगे आगे की जो भी इंक्वायरी है वो एफ डी ए करेंगे। उसमें हमारा आ, उनका भी हमें सहयोग है और आगे की कार्रवाई उनके पास से चालू है। नहीं, कुछ आके गए उनके पास से उनका पूरा सहयोग है और उनके पास से जो डायरेक्शन है वो हिसाब से काम चालू है।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।